हरे हरे महादेव। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि F नाम के जातक एवं E नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि F नाम के जातक एवं E नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन कैसा होगा। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों को अपने आपसी जीवन में कुछ परेशानी, कुछ समस्या का सामना करना होगा, क्योंकि इस नाम के लोगों का स्वभाव एक दूसरे से भिन्न होता है एवं इस नाम के लोगों की ज़रूरतें एक दूसरे से भिन्न होती है। इस नाम के दोनों जातक अपने अपने जीवन को अपने अपने दृष्टिकोण के हिसाब से जीने का प्रयास करते हैं एवं इस कारण से इन दोनों को अपने वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानी, कुछ समस्या का सामना करना होता है। मित्रों, E नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत एवं बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा धैर्यवान होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक अपने जीवन में हमेशा बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं। इस नाम के लोगों को अपने जीवन में बदलाव करना, अपने जीवन में परिवर्तन करना पसंद नहीं होता है एवं इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में अपने वर्तमान के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं।
एवं इस नाम के लोगों को अपने जीवन में हमेशा शांति के साथ में रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा सरल होता है एवं इस नाम के लोग बहुत ज़्यादा व्यवहारिक एवं मजबूत होते हैं। मित्रों, यदि F नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक अपने जीवन में हमेशा अपने वर्तमान से ज़्यादा अपने आने वाले समय के बारे में बहुत ज़्यादा विचार करते हैं एवं इस कारण से कभी-कभी इनको अपने जीवन में मानसिक तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होता है एवं इस कारण से इनको अपने वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानी, कुछ समस्या का सामना करना होता है। एवं इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा विनम्र एवं कठोर हृदय वाले होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के जातक अपने जीवन में बहुत ज़्यादा लापरवाही करते हैं एवं इस लापरवाही के कारण कभी-कभी इन दोनों को अपने आपसी संबंध में तनाव का सामना करना होता है। मित्रों, F नाम के जातक एवं E Naam के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का आपसी जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।